खेम शकर दो सों आप शबी का बहुत बहुत स्वागते दोस्कों आप शबी को बता दे कि आपके घर में जादू टोना कर रहे हैं ये तिन लोग दोसों समय रहते हो जायें शावधान वर ना धीरे दीरे या अपने माया जौल में आपको भुझा रही है ज़े दोस्कों हम आ क्यों दोसों आप को बता दे की पिछले श Mmagasya आपकी आश्यावधान के कारण आप इनके जाल में बहुत इज्हादा सुके हैं जे दोसों और दोसौं संप आपूर को बता दी कि कारण आप शबी की जुनकाल में बहुआ चारे परिशानियां होती हैं बहुआ शारे श्यूं हम आपको पुष व्हक्ति के बारें बताने वाले हैं जो कि आपके घर में तान्तरिक कीरिया जादु टोना कर रहे हैं. आफकी जुनकाल में लिए आफ और कुछए आपको अप जुनकाल में दस्तक दे रहा हैं . आखिर आपको अपने जुनकाल में अब कौन शार शुधार करना चाहिए, कौन सी विशेज बातों का अब आपको ध्यान रखना चाहिए, ताकि यह व्यक्ति दोवारा आप शबी की जुनकाल में कोई भी जादू टोना तांत्रिक करिया नहीं कर पाए, तो दोस्तों आज का यह विडियो आप शबी के लिए बहुत ज्यादा महत्पुन है, गरों के गोचर और पंचां की गरना के नुशार निर्मित क्या गया है, जो कि दोस्तों आप शबी के लिए बहुत यदा खाश होंगे, दोस्तों आपको बता दें, कि हम आपको कुछ हैशे मंतर के बारे में जो भी माकाली के शच्चे वक्त विडियो को देख रहे हैं, दोस्तों विडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें, और कमेंट बोक्ष में शच्चे मंत से जय माकाली लिग दें, माकाली के शिरबाश्य आपके जुनकाल में शारी परिशनें खत्मोंगी, जुनकाल में आ व्यक्ति के जुनकाल में एशी घठना होगी कि जब एक ग्रण और अरजित करने लगेंगे जो ज़ादा धन अरजित करेंगा उन्हें देखकर उनके दूसरे पक्ष कि लोग इरश्या करेंगे यानिकि दोस्तों उनके जुनकाल में रहने वाले जो लोग होंगे उनुसे लगेगा और उनकाल में उनका मुश्यबत का भी कारण बनेगा जिए दोसों ठीक इशी प्रकार आप शबी के राशी के शाथ देखा जा रहा है कि पिछले कईश्य में से जो आपके श्रब से करीबी लोग है जो आपको जान से भी ज्यादा मानते थे या फिर आप उन्हें ज जान से भी ज्यादा मानते थे दोसों एशेही लोग आपको दुखा दे रहे हैं जै दोसों तो दोसों भुगान श्री किश्न का या अग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोसों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बोक्स में एक दें जैश्र मंत्रों का कौन से उपाय करना चाहिए और शाथी आपको जुनकाल में कौन से गलतियां नहीं करनी चाहिए शुई बातें चली दोसों बात करते हैं पूरे विस्ताश्य दोसों आपको बता दें कि पिछले कुशालों से इस राशी के जो लोग हैं जो आपकी जोन में सबसे ज़्यदा परिशान हैं चैंदोसों बर्मान में विश्व में कुल जितनी री राशीया नहीं समस्तराश्यों में से आपकी ही राशी एक लोता एशी है जिनके पिछले कुश्वर्स बहुत ज़्यादा दुखत बेते हैं और शाइ दोसों बहुत ही मुश्यवितों का शामन तांत्रिक किर्याएं कुछ लोग करने वाले हैं यो के हैं तो दोस्तों आपकी जुनकाल में शंकट आने वाली है जिया दोस्तों पर दोस्तों इस बार जो आपके उपर शंकट आने वाले हैं जो मुश्यूपिते आने वाली है इनमें आपके ही गलतियां छुपी हुई दिख रही है जिया दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि दोस्तों आपका नेचर बहुती शिधा होता है बहुती श्रल्शोभाव के आप लोग होते हैं और दोस्तों आपके मन में कोई भी कपट न किसी को निच्चा गिराने के बारे में सोचते हैं प्रदू दोस्तों इतने शीधे इतने अच्छी होने की बावजुद भी इश्राशी के जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोस्तों लोग आपके भोलेपन का फाइदा उठा कर अपने जादू में आपको फशा रहे हैं यह कहें दोस्तों तांतरिक क्रिया में आपको फशा रहे हैं यानि कि दोस्तों आपको बता दें कुछ लोग अपने बातों से ही कुछ इससे जादू करते हैं कि दोस्तों आप उनके जाल में फंसते जाते हैं जिया दोस्तों पूरा शुन दिजिए आपके ही जीवन काल में रहने वाले तीन लोग जो की आज रात 12 बुजिशे आपको अपने बातों के जादू में फ़शाने वाले हैं यह कहें बातों के शितांत्रिक किर्या होगी जैसे आप उनके जाल में फ़शने वाले हैं और दोस्तों जुमिजए बार कोई बड़ी मुश्यबत आपके शर आशकती है तो दोस्तों इसमें आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि दॉस्तों आपके राशी के जो भी जाद तक हैं आपको तीन गलतियां बताने वाले हैं जिस तीन गलतियों को दोस्तों आप अपने आने वाले आगे जिवन में बिल्कुल ही ना करें, बिल्कुल ही ना दोराएं, जया दोसों, अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें, जया दोसों, चाहे आप कुछ भी कर लेंगे, प्रन्तु आपने जीवन में तीन गलतियों को कभी भी भूल कर नहीं करेंगे, जया दोसों, जब एकता में विश्वास रखती हैं आप लोग सोचते हैं कि शबी का विकास एक साथ होना चाहिए दोसों अगर हमारे जिन्रगी में मुशिबत आए तो शबी को एक साथ रह कर जहनने चाहिए ज्यादोसों और वहीं दूसरे लोगों की शोच आपके विप्रित होती है ज्यादोसों आपको बता दें आप हमेशा अपने शाथियों का अपने मित्रों अपने रिस्तेदारों का भला चाहते हैं परिवारों का भला चाहते हैं उनकी मुशिबतों में आप सामिल रहते हैं उनके मुशिवतों को भी आप अपने शर ले लेते हैं प्रंदों दोस्तों वह लोग केवल केवल आपके भोलेपन का फायदा उठाते हैं जिहां दोस्तों आपको बता दें कि जब भी आपके उपर मुशिवत आती है तो दोस्तों, आप देखते हैं कि आपके शाथ कोई भी खड़ा रहने वाला नहीं है दोस्तों, शब दुम दबाकर आपके पास ये भाग जाते हैं जे दोस्तों, गर आपको हमारा यहा बात सचा लग रहा हो तो दोस्तों हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा जे दोस्तों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्यवतों को आपने बांटा है प्रणदु दोस्तों जब आप पर शंकट आया तब दोस्तों शब भाग गए दोस्तों आपको अपने मुश्यवतो और उनकी मदद बिल्कुल ही ना करें आज शे ही आप इनको करना बंद कर दें जिया दोस्तों आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएंगे अगर दोस्तों आप गलती करते रहेंगे तो दोस्तों आपका दुख आपको ही मिलेगा किसी और इन्शान को नहीं मिलेगा आपको अपना दुख शोयंग ही जहलना पड़ेगा किसी और को बिल्कुल भी फर्क नहीं फड़ने वाला तो दोस्तों आज शे आप अपने की सोचें पर दोस्तों आपके दूसरी गलतियां होती है कि दोस्तों जिस भी व्यक्ति से मुलकात करते हैं आप जिवन से जुड़े सबसे बड़े महत्मुन बातों को शेयर कर देते हैं तो दोस्तों यह बात को आपको ध्यान वे रखना चाहिए कि जिस भी इनसान से मिले चाहे आप शे बार बार मिले हो या फिर बहुत सालों के बात एक बार मिलो हो लेकिन दोस्तों आप उनकी नजरों में अच्छा बनने के लिए आप अपने जीवन से जुड़े कुछ भी महत्मुन बातों को बिल्कुल भी शेयर ना करें क्यों दोस्तों ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही भले आप शेयर मिलते हैं लेकिन दोस्तों आपके शबी बातों को जान लेते हैं और फिर आपके उपर में शंकुटों का वाईशा जाल बिछाते हैं क्यों दोस्तों आप उनमें फंसते चले जाते हैं जेंदोसों और तिसरी गलती आपके जिवन में यहाँ है कि दोस्तों धन के मामले में किसी परहत से ज़्यादा भरवशान ना करें क्यों दोस्तों वर्तमान शमय में पेशा ही सब कुछ है जेंदोसों बात कड़ भी है लेकिन दोस्तों इस बात पर सच्चाई भी है जेया दोस्तों आपको बता दे कि आज की दोर में पेस्यों पूले कर किसी का भी नियत बिगड़ सकता है दोस्तों आज रात बारा बज़ेशे आपके उपर कुछ लोग तांत्रिक किर्याईंग करने वाले हैं यो कहें तो दोस्तों अपने बातों के जाल में आपको फशाने वाले हैं तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बचना है जो लोग आपके जूनकाल में आपके पहचान में हैं दोस्तों उनसे आप दूर रहें जो भी लोग आपको इसे बातों में फशाना चाहते हैं तो दोस् तो दोस्तों पर दिन आपकी जो मुश्चुबत हैं उनने में बिर्दी होती जाएंगी जुए और दोस्तों आप इन्हें सच्छे मित्र मानते हैं आप ऐस्य दुस्मनों से पीछा चुटा लेज़े दोस्तास बात करते हैं कि आपके उनकाल में आपको घर नहीं है कि आपके घर में किशरी का नजरदोश तो आपको कैना की तीन लाल शुखी пиш लेकर और जलाने के बाद अगर वाँ घंध नहीं करता हुझ तो दोसनों आपको उस्रम जाना है कि आपके घर में किशी का ज्रादू टोना हुआ है जिए दोसों इंशे बचने के लिए आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोसों आप शुपी को बता दें कि आप एक मुठी चावाग हाथ में रखकर 51 या पिर 108 बार ओम नमशिवाई का जाब करके पक्षियों के लिए घर से बाहर में डाल दें इस नियम को अकेज दिन या फिर एकावन दिन तक धोराए इशा करने से घर में श्रकार्तम उर्जा और शांती आती है और दोसों घर परिवार में किशी प्रेत आत्मा का शाया है या पर किशी ने काला जादू कर दिया है दोसों उनका नकार्तम परभाव धीरे धीरे खत्म होने लगता है और घर का वातरण बहुत ज़्यादा प्रेम पूर्ण होने लगता है इसको प्राण दोसों एक और उपाय है आपके घर में भूत प्रिर का जबी शाया होता है खड़े होकर यह मंत्र का अक्केश बार्जाब करके पीजाएं एवंग इश्वार्षी अपने रोग को दूर करने के लिए प्रात्मा करें तो श्विगरी श्वास्त में आपका लाब होगा या परियोग श्वमार्षी शुरू करके रिवार्त तक लगतार साथ दिन तक कर दोसों मंत्र है एम धन्यवाद आप शबी का दिन शुब रहे